Maharashtra में सोयाबीन की कीमतों में इजाफा हो रहा है। किसानों को उम्मीद है कि आने वाले समय में सोयाबीन का भाव 8,000 से लेकर 10,000 रुपये क्विंटल तक पहुंच सकता है। पहले सोयाबीन की कीमत में भारी गिरावट देखने को मिली थी, इस कारण किसान अपनी उपज को mandi लेकर नहीं आ रहे थे। अब दाम बढ़ने के बाद आवक थोड़ी बढ़ी है, लेकिन विशेष बढ़ोतरी नहीं हुई है। किसान रोक रोक कर mandi में उपज ला रहे हैं और भाव के और बढ़ने के इंतजार में हैं। शनिवार को महाराष्ट्र की मंडियों में सोयाबीन का औसत भाव 7,150 रुपये प्रति क्विंटल था। किसानों को उम्मीद है कि कीमतें 9,000 रुपये से 10,000 रुपये प्रति क्विंटल तक बढ़ जाएंगी। महाराष्ट्र के कृषि मंत्री दादा साहब भूसे ने कृषि केंद्रों को mandi में सोयाबीन की बिक्री की निगरानी करने का निर्देश भी दिया है, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि किसानों का शोषण ना हो या कम कीमत पर कोई भी किसान अपनी सोयाबीन की फसल बेचने के लिए मजबूर ना होए। साल 2021-22 सीजन के लिए केंद्र सरकार ने सोयाबीन की MSP 3,950 रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित की हुई है। शनिवार को विदर्भ के अकोला mandi में किसानों को सोयाबीन के लिए 8,000 रुपये प्रति क्विंटल मिले। मराठवाड़ा के लातूर में सोयाबीन की कीमत 6,700 रुपये प्रति क्विंटल रही, जबकि वाशी mandi में सबसे कम 6,000 रुपये क्विंटल के भाव मिले। वहीं हिंगोली में 6,200 रुपये प्रति क्विंटल और यवतमाल में 6,300 रुपये प्रति क्विंटल की दर रही। बढ़ते भाव को देखते हुए विदर्भ और मराठवाड़ा क्षेत्र के 40 से 45 लाख किसान अधिक कीमतों की उम्मीद कर रहे हैं। नतीजतन वे मंडियों में अपने पूरे स्टॉक को लाने से बच रहे हैं। स्वाभिमानी शेतकारी संगठन के प्रमुख ने कहा है कि केंद्र के 12 लाख मैट्रिक टन GM soybean आयात करने के फैसले से सोयाबीन की कीमतों में अचानक गिरावट आई है। इसका घरेलू कीमतों और किसानों की आय पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। उन्होंने बताया कि अगस्त में सोयाबीन की कीमत 8,800 रुपये प्रति क्विंटल थी। केंद्र के फैसले के बाद ये घटकर महज 4,500 रुपये प्रति क्विंटल रह गई थी। वहीं पिछले 3 महीनों में सोयाबीन की कीमतों में सुधार भी आया है, लेकिन यह अभी भी स्थिर नहीं है। पिछले साल इस नकदी फसल के भाव ने लातूर और अकोला में 10,000 रुपये तो नांदेड़ में 11,000 रुपये प्रति क्विंटल का रिकॉर्ड बनाया था। अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में तेल रहित सोया केक और तेल की बढ़ती मांग ने किसानों को सोयाबीन की खेती के लिए प्रोत्साहित किया है। यही कारण है कि रकबे में बढ़ोतरी भी हुई है। इस बार किसानों ने पिछले साल के मुकाबले 4 लाख हेक्टेयर क्षेत्र अधिक में सोयाबीन की खेती की थी। Bureau report, Market Times TV.